भारतीय अर्थव्यवस्था पर छाई मंदी को लेकर Reserve Bank of India का कहना है कि आने वाला समय अनिश्चितताओं से भरा हुआ है। RBI की अक्टूबर महीने के लिए जारी monetary policy में कहा गया है कि चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में GDP में अभूतपूर्व तेईस दशमलव नौ फीसदी की गिरावट और घरेलू आर्थिक गतिविधियां महामारी से बुरी तरह प्रभावित हुई है। इसके चलते उद्योग और सेवाओं से संबंधित सूचकांक एक मिलीजुली तस्वीर पेश करते हैं। आसान भाषा में कहें तो भविष्य को लेकर ठोस रूप से नहीं कहा जा सकता। RBI का कहना है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार योजना और महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत बढ़ी हुई मजदूरी से ग्रामीण क्षेत्रों में मांग मजबूत हो रही है, लेकिन शहरी इलाकों में मांग कमजोर बनी हुई है। आसान भाषा में कहें तो कोरोना और उसकी रोकथाम के लिए लॉकडाउन ने गांव से ज्यादा शहरों पर असर डाला है। अगर बात करें कंज्यूमर कॉन्फिडेंस यानी उपभोक्ता के अर्थव्यवस्था, रोजगार और आमदनी को लेकर विश्वास की, तो सितंबर महीने में ये ग्राफ रिकॉर्ड तोड़ नीचे चला गया। आसान भाषा में कहें तो सितंबर महीने में मौजूदा आर्थिक परिस्थितियों में उपभोक्ता बेहद ही निराश थे। हालांकि भविष्य को लेकर उसके नजरिए में जरूर थोड़ा सुधार हुआ है। इसके अलग कारोबारी उम्मीदों को लेकर मिलीजुली तस्वीर उभर रही है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की कंपनियों को उम्मीद है कि आने वाले समय में देश में उनके सामान की मांग बढ़ेगी। वहीं अलग-अलग सेवाएं देने वाले कंपनियों का विश्वास अभी तक अर्थव्यवस्था से डिगा हुआ है। RBI का साफ कहना है कि कोविड नाइन्टीन महामारी की अनिश्चितता GDP के पूर्वानुमानों को अत्यधिक चुनौतीपूर्ण बना रही है। हालांकि मोटे तौर पर कह सकते हैं, अगर आर्थिक गतिविधियां इस वित्त वर्ष में सामान्य हो गई तो अर्थव्यवस्था 2020-21 में नौ दशमलव पाँच फीसदी सिकुड़ने के बाद साल दो हज़ार इक्कीस बाईस में दस दशमलव एक फीसदी की विकास दर हासिल कर सकती है। राहुल गौतम की रिपोर्ट, gonews.